है हलो दोस्तो们 मेरे नाम अंगे जिंग और यह वीडियो के इंदर मैं आपको डिस्क करने वाला हूं अनीमया जो आपका दलनों सारव पार्ट होता है अन्दर उसके अंदर याता है तो इसके अंदर इसके डेफिनेशन कहां पर देखते हैं कॉन से क्लासिंटेटेशन है पैलर विदाउत नीमिया सिंटम वरकिंग क्लासिपिकेशन और इसे जो जो गॉंबन यूंप आप से भूसता है वो सारे बात है हम इस्वेड़कर दिसक्रने मालें सब्हुता आत या अनीमिया की डेफिनेशन डेफिनेशन होती है व्हें क्वालिटेटीव और क्वांटेटीव डिमिनेसन ओप आर वी सी या हमोलोबिन स्ट्रेशन ठीक रबी सिंधर भी हो सकता है हमोलोबिन रॉसकता है रिलेशन टू स्टेंड़ एजेंट सेक्स ठीक सबसे पहला पता होने चाहिए चाहिए ऑनिमिया की जो जी आप सेमें से कम हो जाता है बोलेंगा का जो का है तो आपका जो कारडिनल साइन ने मिअ की वह आपका पैलर का पर देखते हैं जान पूछता करवा के देखता है तो हम नौरमल गुड्नेस दिलाइट में हम इसका साइट देखते हैं कौनिश-कौनिस साइट होती है लोर पेल फेबरल कंजेक्टिवा टंग स्पेशली एट दा टीप एंडोर्सम मेंब्रेन पैलेट पैलेट के अंदर मैंली सोफट पैलेट इसके बाद आपका नेल बैड्स और पाम सोलेंड जनल स्किन सर्फेस यह महन होते हैं आपकी एनमिया को देखने की साइ सब्सक्राइट करते हैं जो नॉर्मल मानते हैं वो मानते मेल के अंदर 14.6 to 15.5 डिफरेंट बुक होती है उनके इदर डिफरेंट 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 वेल लूज की उपर निसे तोड़ी बढ़ाके देर रखी होती है लेकिन आपको जो एक बुक है जहां से आप पढ़े रहे हैं उसको रिफरेंस देखे आप उसको बता सकते हो फिमेल आपका 13.6 एक कम कर दो 13.32 14.6 नॉर्मल रेंज होती है तो माइल्ड जो एनीमिया होता है उसको जब बोल लेंगे जब हम रेंज होती है 9-12 मोडेट होगी जब 9-6 मतलब कम करना है 6-9 उसके बाद 9-12 और यह आपको लाइस देन 6 ग्राम पर देसलेटर डेजिएमाउंट होता है तो हम बोलते हैं आपका है test case है उसकी बाद आता आपका सारे कुछ है होते है जाना पर पेलर चर्कुलेट्र इन ओकरण तो कूंसी कुर्ण extended होता है तो हैjak सोंटा थ्रमेयर के वे इतना नहीं होता है इंदर पहले प्रद्ञेंट होता है लेकिन नहीं सकता कि कुछ सही बताओ और सब्सक्राइब होता है तो निवांद कि खुर्णा इन्फ और सीम्ट मस ने लिए हैं आपकर सो थे हां हैं शीम्टम शीम्टम आपको वीकनेस फटेग एनुरेक्सिया टिनाइट टेस्ट टिंग सेंसेशन इस आपके को सिम्टम होते हैं डू टो निमिया ठीक है वीकनेस फटेग कॉमनल कॉमन होते हैं जाद तर उसके बाद वर्किंग क्लाश्पिकर से पूछ सकता आप से कि जो आपका सेकंड बंद नॉर्मल रालेकिन डिस्ट्रेक्शन जादा है नॉर्मल जो लाइस पेन होता है वह आपका कम है एक्सेश्व डिस्ट्रेक्शन है तो आपका सेकंड थर्ड कैटेगरी आती है एक्सेश्व डिस्ट्रेक्शन तो क्लाश्पिकेशन सिम्टम आप पैलर विदाउट निमिया क्लाश्पिकेशन साइट और डेफिनेशन यह मैं मैं आप कम से कम पता होना जाए किγαने मिया के बारे में जननर सर्वे के इंदर ठीक है तो उप कि आप इस वीडियो से अच्छा इडे लग गया होगा इन आते अइसा है तो वीडियो को लाइक और चलने सब्सक्राइब विजूर कीजाएगा दिसे आपका इन वीडियो को देखने के लिए थैंक यू भाई